26 March के मॉर्निंग न्यूज़ सेशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, काफ़ी लंबी छुट्टियां हो गई हैं और इन छुट्टियों में सिर्फ घर बैठे रहना, टेलीविज़न देखते रहना, मोबाइल चलाते रहना ये मुनासिब नहीं है। जो स्टूडेंट हैं उन्हें पढ़ाई करते रहना होगा और बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होंगे जिनका इस साल मतलब क्लास में प्रमोशन हो गया है, वो अगली कक्षा में गए हैं, तो उनके लिए जो किताबें हैं हो सकती है वो मार्केट में अवेलेबल ना हो, लेकिन सीबीएसई की मोस्टली किताबें आपको ऑनलाइन मिल जाएंगी और इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे डाउनलोड, आइए मैं आपको एक लाइव डेमो दिखाता हूं। और इस प्रकार से आप अपने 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 मोबाइल में कोई भी किताब जो NCERT की होगी उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे इनके डायरेक्ट लिंक भी बहुत जगहों पर आपको मिल जाएंगे अगर आप इंटरनेट पर सर्च करेंगे, लेकिन मैं ऑफिशियली आपको दिखाता हूं कि कैसे आप जो है डाउनलोड करके इन किताबों को अपने बच्चों को, अपने घर के बच्चों को या फिर खुद उसका यूज आप कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोग अपने मोबाइल का गूगल जगह का क्रोम का जो ऑप्शन है उसको आप ओपन कर लेंगे, टाइप करेंगे NCERT बुक डाउनलोड और उसके बाद सबसे ऊपर का जो ये ऑप्शन है ई बुक्स NCERT, इसको आप क्लिक कर देंगे। एक नया पेज ओपन होगा और उसके बाद text of classes one to twelve ये ऑप्शन आपको सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है, तो इस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे एक नया पेज ओपन होगा जिस पर आपको ये देखना है कि किस किस किताब को आपको डाउनलोड करना है। लाइक एज मान लीजिए अगर आप कक्षा दस की किताब को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हालांकि पूरी कक्षा जितनी भी कक्षाएं होती हैं वन टू ट्वेल्व कोई भी किताब आप ले सकते हैं। मैं मैं आपको कक्षा दस की किताब डाउनलोड करने के बारे में बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, किस सब्जेक्ट की किताब आपको डाउनलोड करनी है इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे, सारे सब्जेक्ट यहाँ पर अवेलेबल होंगे। और कौन सी किताब आपको चाहिए, समकालीन भारत, चलिए इसको क्लिक करते हैं। गो पर आप जाएंगे और गो पर क्लिक करने के बाद ये किताब आपके सामने होगी। अगर आपको चैप्टर वाइज डाउनलोड करना है तो यहाँ पर विकल्प होगा prelims, chapter one, chapter two, chapter three. और अगर आपको पूरी किताब डाउनलोड करनी है तो आप यहाँ पर आकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। याद रखिएगा कि ये जो कंप्लीट बुक होगी जब आप डाउनलोड करेंगे तो ये जिप फाइल बनाएगा आपके, तो आपको फाइल मैनेजर में जाना होगा, वहाँ पर इसे जाकर अनजिप करके आप पूरी किताब को पढ़ सकते हैं। तो इस प्रकार से कोई भी किताब होगी उस किताब को आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं और अपने बच्चों को भी, अपने आपके घर के जो बच्चे हैं उनको भी आप जो स्टडी मटेरियल है वो आप चीज़ें उनको दे सकते हैं। फिर दुकानें खुलेंगी तो हार्ड कॉपी भी आप खरीद लीजिएगा। तो ये पूरा प्रोसेस है ई बुक को डाउनलोड करने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अगली न्यूज़ पर। देखिए, सीबीएसई स्कूलों में शुरू हुई ऑनलाइन क्लासेस। अगर आपका बच्चा किसी सीबीएसई के स्कूल में पढ़ता है तो उसकी क्लासेस अब ऑनलाइन चलेंगी, यानी कि आप अपने घर पर मोबाइल फ़ोन पर भी उसकी क्लास को चलवा सकते हैं। बशर्ते कि आपको भी थोड़ा सा पंक्चुअल होना पड़ेगा, थोड़ा सा समय आपको देना पड़ेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि सीबीएसई की ओर से जो नया शैक्षिक सत्र होता है ये मार्च अप्रैल में शुरू कर दिया जाता है। तो फिलहाल जो स्थितियां हैं उसको देखते हुए ये एक बहुत ही अच्छा कदम उठाया गया है कि मतलब पढ़ाई रुकनी नहीं चाहिए, आप घर पर ही अपने बच्चों की पढ़ाई करवा सकते हैं।
तो स्कूल की ओर से आपको मैसेज आएगा जहां पर आपको बताया जाएगा कि किस प्रकार से ये क्लासेज जो होंगी वो चलेंगी, कौन सी वेबसाइट होगी। बहुत से स्कूलों की अपनी वेबसाइट है या फिर वो व्हाट्सएप पर लिंक दे रहे हैं आपको, जिस पर क्लिक करके आप क्लास को देख सकते हैं। और इसी के साथ सीजीएल टीयर वन का रिजल्ट जो होगा वो बहुत जल्द जारी हो जाएगा। कुल नौ हज़ार चार सौ अट्ठासी पदों पर भर्ती होगी। और जैसा कि आप जानते हैं कि तीन से लेकर ग्यारह मार्च के बीच जो परीक्षा हुई थी तो इसकी आंसर की जो है ये सोलह मार्च को आ गई थी और अब इसके बाद इसका परिणाम भी जारी हो जाएगा, क्योंकि परीक्षा हो गई तो परिणाम जारी हो जाएगा। एसएससी की प्रमुख परीक्षाओं में से एक सीजीएल परीक्षा के जरिए केंद्र सरकार के अधीन आने वाले विभागों में assistant audit officer, assistant account officer, assistant section officer, income tax inspector, assistant enforcement officer, junior statistical officer और ऑडिटर के पदों पर भर्ती होती है। तो बहुत सारे अच्छे अच्छे पद होते हैं, ठीक है। अब एसएससी की ओर से सीजीएल दूसरे और तीसरे चरण की जो परीक्षा होगी इसकी भी तैयारी चल रही है। ये जून में कराने की तैयारी चल रही है। टीयर वन की परीक्षा पास होने वाले जो अभ्यर्थी होंगे वो टीयर टू में शामिल होंगे। टीयर टू में जो पेपर होता है वो सब्जेक्टिव होता है। तो तैयारी आप लोग करते रहिए। और पीसीएस मेंस परीक्षा से एक दिन पहले तक जमा होंगे आवेदन। मतलब जैसा कि आप जान रहे हैं कि पीसीएस मेंस की परीक्षा 20 अप्रैल से है, तो अभी कुछ निश्चित तौर से कहा नहीं जा सकता कि ये परीक्षा टलेगी, क्योंकि तैयारी पूरी चल रही है। अगर लॉकडाउन सही सही मतलब पूरा कंप्लीट हो जाता है तब तक ये जो प्रकोप है कम हो जाता है, तो परीक्षा भी बीस से करवा दी जाएगी। एक रियायत दी गई है बच्चों को कि वो अपना जो हार्ड कॉपी है उसको एक दिन पहले तक आयोग में जमा कर सकते हैं। तो आप इस न्यूज़ को पढ़ सकते हैं और जो आपकी वेबसाइट है U P P S C dot N I C dot in उसको आप विजिट कर लेना, वहाँ पर भी आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सीबीएसई की संबद्धता के लिए अब 30 अप्रैल तक स्कूल जो होंगे वो आवेदन कर सकेंगे। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। सीबीएसई के सचिव ने कहा है कि नियम के तहत विभिन्न श्रेणियों के तहत सत्र 2021-22 के लिए 31 मार्च तक आवेदन करना होता है, लेकिन अब इसे बढ़ाकर 30 मार्च 30 अप्रैल कर दिया गया है। और इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगली खबर पर। देखिए, फिलहाल नहीं होगी जनगणना और एनपीआर। तो ये जो महामारी फैली है इसको रोकने के लिए तीन हफ्ते में लॉकडाउन के ऐलान के बाद भारत के जो महापंजीयक हैं, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया, इन्होंने 2021 की जनगणना के पहले चरण और इसके साथ नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर यानी कि एनपीआर को अपग्रेड करने की प्रक्रिया को स्थगित कर दिया है। पूरी प्रक्रिया 1 अप्रैल 2021 से शुरू होकर 30 सितंबर तक चलनी थी, लेकिन अब इसे जो है आरजीआई ने रोक दिया है। हालांकि जो जनगणना होगी ये अपने समय पर होगी, यानी कि जो दूसरा चरण होगा ये अपने समय पर ही होगा, क्योंकि उम्मीद की जा रही है कि तब तक जो हालात हैं वो सामान्य हो जाएंगे। तो फिलहाल ये सारी चीज़ें रोक दी गई हैं। एनपीआर को अपग्रेड करने का काम जो था ये रोक दिया गया है। और इसी के साथ इग्नू की परीक्षाओं के लिए जो लास्ट डेट 30 मार्च थी इसे बढ़ाकर अब 30 अप्रैल कर दिया गया है।
और इस पर कोई भी विलंब शुल्क नहीं लगेगा। असाइनमेंट भी 30 अप्रैल तक जमा होंगे। इग्नू के देश भर में छप्पन केंद्र हैं और इक्यावन दिनों के लॉकडाउन की घोषणा के बाद इग्नू प्रशासन ने कहा है कि 14 अप्रैल को लॉकडाउन खत्म होगा, उसके बाद छात्र अपने असाइनमेंट को जमा करा सकते हैं। और पॉलिटेक्निक के लिए एक अच्छी खबर है, लास्ट डेट जो थी ये तो बीत चुकी है, लेकिन अब इसमें 20 अप्रैल तक आप आवेदन कर सकेंगे और इसकी जो परीक्षा होगी वो 31 मई को कराई जाएगी। तो इसके लिए नया डेट आ गया है 31 मई, ठीक है। परिषद के सचिव ए के बैस ने ये जानकारी दी है कि केंद्र सरकार द्वारा लिए गए जो निर्णय हैं उसके कारण ये बदलाव किया गया है। आवेदन की जो अंतिम तारीख थी 25 मार्च, अब इसे बदल कर कर दिया गया है। मतलब अब आपको काफ़ी वक्त मिल रहा है, 20 अप्रैल तक अब आप आवेदन कर पाएंगे। और इसकी जो एग्ज़ाम डेट है वो 31 मई कर दी गई, 31 मई को 9 से 12 बजे तक और 2:30 से 5:30 बजे तक। तो ये परीक्षा अब 31 मई को होने वाली है। और इसी के साथ ये सेशन यहीं पर समाप्त होता है। और देखिए आप लोग पढ़ते रहिएगा, ट्रिपल सी के बारे में आज सारी जानकारी आपको मैं प्रोवाइड करूंगा। तो ट्रिपल सी आप लोग अब कर ही डालिए, क्योंकि आपके पास काफ़ी वक्त है और विज्ञापन के आने में भी काफ़ी वक्त है, तो अब आपको ट्रिपल सी कर लेना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।